आज मैं आप सभी के लिए लखनऊ की प्राइवेट सेक्टर से टॉप फाइव वैकेंसियों का अपडेट लेकर के आया हूँ, जिसमें आपको 12 से लेकर के अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी मिलने वाली है। वहीं क्वालिफिकेशन आपकी मिनिमम आठवीं पास, दसवीं पास एवं मैक्सिमम ग्रेजुएशन एवं अन्य तरीके के जो आप डिप्लोमा किए हों, जैसे कि कंप्यूटर से A D C A D C A या ट्रिपल सी, यदि आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है बैंकिंग सेक्टर का, मार्केटिंग सेक्टर का या फिर बैक ऑफिस का, तो आप इस पांचों में से कोई ना कोई जॉब अवश्य कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं अपनी वैकेंसी अपडेट की तरफ। इससे पहले आपके लिए एक आवश्यक सूचना है कि यदि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया पूरा अंत तक देखिए, जिससे आपको पॉइंट टू पॉइंट समझ में आए और आप कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस यहाँ से लेके जा सकें। आपको कॉल ना करना पड़े हमारे ऑफिस पे, डायरेक्ट आप बताए गए वैकेंसी अपडेट के पास जाइए और अपनी जॉब प्राप्त कीजिए। चलिए बढ़ते हैं वैकेंसी अपडेट की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेडिकल्स की डिपार्टमेंट की, जो कि हमारे पास मेडिकल डिपार्टमेंट से जॉब आई है फार्मेसी असिस्टेंट डिस्पेंसर की, जो कि श्याम मेडिकल कंपनी की तरफ से निकल के आ रही है, जिसमें आपको सैलरी मिलने वाली है आठ हज़ार रुपये से लेकर के बारह हज़ार रुपये तक, जिसका काम है काउंटर सेल का। आपको मेडिकल पे रहना है, वहाँ पे जो भी दवाइयाँ लोडिंग अनलोडिंग होती है उसका देख रेख करना है और बिलिंग बनाना है। ये कंपनी के एड्रेस की बात करें तो sector nine C forty eight Khushboo palace, जो कि लखनऊ में पड़ता है, वहाँ पर ये कंपनी स्थित है। अगली हमारी जो वैकेंसी है वो है बैक ऑफिस रिसेप्शनिस्ट की। यदि आप एक फीमेल हैं, महिला हैं और आप एक रिसेप्शन की जॉब तलाश कर रहे हैं तो इसमें आपको मिलता है रिसेप्शन का जॉब, जिसके लिए आपको सैलरी मिलने वाला है बारह हज़ार से लेकर के इक्कीस हज़ार रुपये पर मंथ। अब बात कर लेते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। तो आपका क्वालिफिकेशन दसवीं पास, बारहवीं पास, साथ में कंप्यूटर से D C A, A D C A या ट्रिपल सी किसी भी प्रकार का एक कंप्यूटर डिग्री आपके पास होना अनिवार्य है। कंपनी की बात करें तो आइका कंपनी है, जो कि एड्रेस की बात करें तो 3.2 सेक्टर जी जानकीपुरम लखनऊ में ये कंपनी पड़ती है। अगली जो हमारी वैकेंसी है वो है बैक ऑफिस असिस्टेंट की। जी हाँ, यदि आप बैक ऑफिस का आपके पास एक्सपीरियंस है, आप बैक ऑफिस में जॉब तलाश कर रहे हैं, आप कंप्यूटर से कोई भी डिप्लोमा किए हुए हैं, अच्छा एक्सेल, जीएसटी, टैली आपको आता है, तो आप इस जॉब को करके पंद्रह से लेकर के बाईस हज़ार रुपये पर मंथ कमा सकते हैं। जी हाँ, क्वालिफिकेशन जैसा कि आपको मैंने बताया दसवीं बारहवीं पास या ग्रेजुएशन, आप डिप्लोमा के तौर पे आपको D C A, D C A, triple C, G S T, Tally का एडवांस एक्सपर्ट होना पड़ेगा। कंपनी नाम, जो कि कंपनी जो वैकेंसी निकाली हुई है उस कंपनी का नाम है big town infra zone private limited Lucknow. बात कर लेते हैं अगली हमारी जो जॉब है जिसका नाम है telecaller call centre customer care अधिकारी। जैसा कि आप सभी को पता है कि टेलीकॉलिंग की जॉब सबसे फेवरेट होती है युवाओं की, जो लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, क्वालिफिकेशन जिनका दसवीं बारहवीं है और कुछ जा कर के कहीं पे तैयारी वगैरह कर रहे हैं, उनके लिए परफेक्ट जॉब होती है। आठ घंटे की जॉब है, ऑफिस में बैठ करके कॉल अटेंड करना है। उसके बाद आपको जो भी कॉल आता है समस्या, वो आपको ट्रेनिंग मिली जाती है और आपको नॉर्मली जो ट्रेनिंग दी जाती है उसी के तहत आपको बात करना पड़ता है। जिसके लिए क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है यहाँ पे दसवीं पास, बारहवीं पास, वन ईयर से लेकर के थ्री ईयर तक का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपकी सैलरी में हाइक मिलेगा, आपको अच्छा सैलरी मिलेगा। और ऐसे सैलरी जो यहाँ पे मिलने वाली है आपको पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये के बीच में सैलरी आपको मिलने वाली है। आप बात कर लेते हैं कंपनी की, तो ये कंपनी का नाम है वर्क इजी टू होम। आप इसे work from home भी कर सकते हैं और ऑफिशियल काम है तो ऑफिस में भी कर सकते हैं। हमारी अगली जो और लास्ट जॉब है जिसका नाम है बैक ऑफिस एग्जीक्यूटिव। यदि आप बैक ऑफिस की जॉब तलाश कर रहे हैं, जैसा कि मैं बताया आप ग्रेजुएशन किए हों, आपकी योग्यता जो इसमें मांगी गई है ग्रेजुएशन, साथ में आपके पास कंप्यूटर से रिलेटेड डिग्री होनी चाहिए जैसे D C A, A D C A, और आपको एक्सेल एंड टैली का एक्सपर्ट बनना पड़ेगा। उसमें भी जी जी एस टी आपको आना चाहिए क्योंकि इसमें जी एस टी फाइल वगैरह करना पड़ता है, जिसके लिए आपको सैलरी दी जा रही है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर के बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये तक। वहीं इस जॉब के लिए अगर आप, मैंने आपको one two three four five जितनी वैकेंसियाँ बताई, इन सभी का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है और आपका कॉन्टैक्ट नंबर इस जो दिखाई दे रहा है उस पर कॉल करिए हमारे ऑफिस का, और आपको जो जॉब पसंद है आप हमें कॉल करके उस जॉब का कॉन्टैक्ट नंबर ले सकते हैं और डायरेक्टली बात करके आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। हमारा काम होता है जॉब का इन्फॉर्मेशन देना, हम आपको दे रहे हैं, बाकी इंटरव्यू देना और जॉब प्राप्त करना आपकी जिम्मेदारी है। इसी प्रकार की नई नई वैकेंसियों का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि जो भी वैकेंसी मैं लेकर के आता हूं उसका एक एक्सपायरी डेट होता है। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देंगे तो मैं जो भी वैकेंसी लाऊंगा एक्सपायरी डेट से पहले आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। बस मिलते हैं अगली वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।